साईं की बात। बच्चे, तुम्हारा काम जल्द होगा मेरे बच्चे, जल्द होगा। अब रुकावट नहीं आएगी। जिस काम में तुम्हारे रुकावट आ रही थी, अब उस काम में तुम्हारे रुकावट नहीं आएगी मेरे बच्चे, नहीं आएगी। और सुनो, जब तुमने अपनी ज़िंदगी का फैसला ले ही लिया है, आगे कदम बढ़ा ही लिया है मेरे बच्चे, तो पीछे मुड़ के मत देखना, क्योंकि अब तुम्हारी नई ज़िंदगी की शुरुआत हो चुकी है मेरे बच्चे। अब तुमने कदम बढ़ा ही लिया है। तुमने बहुत संघर्ष किए, तुमने बहुत कुछ झेला, लेकिन अब तुम्हारा पहला कदम है ये। ये पहला कदम तुम्हें बहुत आगे लेके जाएगा, बहुत आगे। और ये ज़िंदगी तुम्हारा दोनों हाथ फैलाकर स्वागत कर रही है मेरे बच्चे। तुम बिल्कुल चिंता मत करना। आने वाले दिनों में तुम्हारे पास में इतना सब कुछ होगा ना, सिर्फ सामान ही नहीं, पैसा भी सब कुछ होगा। धन संपत्ति, सुख समृद्धि सब होगा तुम्हारे पास, सब मेरे बच्चे। और किसी भी चीज़ में कोई कमी नहीं आएगी। अरे बस तुम सोचोगे ना कि तुम्हें ये चीज़ चाहिए, उससे पहले पहले तुम्हारे पास में वो सब चीज़ें आ जाएंगी। और कहाँ से आएंगी, कैसे आएंगी, ये मत पूछना। तुम बस बढ़ो। और जिन चीज़ों की भी कमी आ रही है ना, जिन सामान की भी कमी आ रही है, उन सामानों की भी कमी पूरी हो जाएगी। अब बहुत सारे लोग खड़े कर दिए हैं तुम्हारे लिए, जो तुम्हारी सारी कमियों को पूरा करेंगे, तुम्हारे साथ भी खड़े रहेंगे। तुम देखना मेरे बच्चे, और जहाँ पर कमी है वहाँ भरपाई हो जाएगी मेरे बच्चे, हो जाएगी। तुम बिल्कुल चिंता मत करो। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ लोग धर्म के नाम पर ना तुम्हें छलने का काम करते हैं, छल कपट है उनके अंदर मेरे बच्चे। तो बार बार उनकी चौखट पर मत जाया करो मेरे बच्चे। तुम बार बार उनके पास जाते हो और बार बार चढ़ावा चढ़ा कर आ जाते हो। जो वो बोलते हैं इतने पैसे तो उतने पैसे तुम देकर आ जाते हो। ये गलत है मेरे बच्चे, ये गलत है। वो सब मत करो, ये सब मत करो मेरे बच्चे, और किसी के कहने पर बिल्कुल भी मत करो। क्या तुम्हें अपने बाबा पर भरोसा नहीं? क्या तुम्हारा बाबा कमज़ोर है, तुम्हारे लिए कुछ नहीं करेगा? या तुम्हारा विश्वास अपने साईं से अब कम होने लगा है? क्यों मेरे बच्चे, बोलो, ऐसी बातें क्यों करते हो तुम मेरे बच्चे? मत किया करो। और सुनो मेरे बच्चे, अगर तुम्हारे जान पहचान में या तुम्हारे सगे संबंधी में कोई विकलांग हो, या मेरे बच्चे तुम्हें कोई दिख जाए ना, तो उसकी मदद ज़रूर करना मेरे बच्चे। जो अपने हाथ पैरों से बिल्कुल मोहताज हो ना, अगर तुम उसका सहारा बन जाओगे ना मेरे बच्चे, तो देखना तुम्हें कितना बड़ा पुण्य मिलेगा मेरे बच्चे। उसका सहारा बनना मेरे बच्चे, जितना भी सेवा कर पाओ उतनी सेवा करना, चाहे उसे इस चौराहे से उस चौराहे तक छोड़ने की ही सेवा क्यों ना हो, लेकिन वो सेवा भी ज़रूर करना, क्योंकि सेवा भी हर किसी को नहीं मिलती, हर किसी के नसीब में सेवा नहीं होती मेरे बच्चे।
सिर्फ मेरे कुछ ही बच्चे होते हैं जिनके नसीब में ये सेवा होती है। मैं हर किसी को सेवा नहीं देता। सेवा का मौका उन्हीं के जीवन में आता है जो मेरे बच्चे बहुत प्यारे होते हैं, जिनके जीवन को मैं बदलने वाला होता हूँ ना, उनके जीवन में ही सेवा आती है मेरे बच्चे, और वही सेवा कर पाते हैं जो सेवा का भाव रखते हैं, जिनकी नीयत साफ होती है। अगर तुम्हारे पास सेवा आ रही है ना चल के, तो समझ जाओ कि तुम्हारी ज़िंदगी में भी बहुत सारे परिवर्तन होने वाले हैं। मैं तुम्हारे लिए कुछ बहुत अच्छा करने वाला हूँ उस सेवा के बदले, क्योंकि उस सेवा का फल तुम्हें मिलेगा मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, तुमने अपने बच्चों का इंजेक्शन लगाना रह गया, जो तुम लगाते हो ना हर माह में, हर महीने में, जो तुम लगवाने जाते थे वो रह गया मेरे बच्चे। वो जाकर लगवा आना मेरे बच्चे, वो रह गया था तो तुम भूल गए थे मेरे बच्चे। और अगर भूले भी नहीं होना तो रह गया मेरे बच्चे। आगे पीछे बिल्कुल मत करो, लापरवाही बिल्कुल मत करना अपने बच्चों के मामले में। और अपने बच्चे के माथे पर उदी का हमेशा टीका लगा कर रखा करो, ये तुम्हारे बच्चों को बुरी नज़र से बचाएगा मेरे बच्चे, ठीक है ना। और सुनो, तुम्हारे साथ ये बार बार होता है ना कि कहीं तुम नौकरी करते हो फिर तुम्हें छोड़नी पड़ जाती है, फिर कहीं नौकरी करते हो फिर किसी वजह से छोड़नी पड़ जाती है। तो सुनो, इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार तुम्हें स्थायी नौकरी मिलेगी। एक ऐसी नौकरी दिलवाऊंगा जहाँ से तुम्हें कहीं आना जाना नहीं पड़ेगा, बस वहीं रहकर तुम्हें नौकरी करनी होगी। एक स्थायी नौकरी, एक ऐसी नौकरी जहाँ तुम्हारा मन भी लगेगा, जहाँ का वेतन भी अच्छा होगा और जहाँ का माहौल भी अच्छा होगा। और वहाँ पर कुछ बच्चे मेरे ही होंगे, चिंता मत करना। और वहाँ पर जब तुम मेरे बच्चों से मिलोगे ना तो तुम्हें बहुत खुशी होगी मेरे बच्चे, उनसे मिलकर तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा और तुम्हारा मन ही नहीं करेगा वहाँ से जाने का, तुम देखना। और काम में भी ना थकावट नहीं होगी, तुम्हारा मन भी लगा करेगा काम करने में। बिल्कुल तुम्हारा मन ना जो भटकता था ना काम में, वो नहीं भटका करेगा और अच्छे से मन लगाकर तुम काम कर पाओगे। और सुनो, जो तुम भौतिक वस्तुओं की अपेक्षा रखते हो ना, तुम लेना चाहते हो, इच्छा रखते हो ना, तो वो सब कुछ हो जाएगा, हो जाएगा मेरे बच्चे, चिंता मत करो। और सुनो मेरे बच्चे, तेरे व्यवहार से, तेरे प्यार से, तेरे भाव से मैं तेरे और भी नज़दीक आ चुका हूँ मेरे बच्चे, मैं बहुत तेरे नज़दीक आ चुका हूँ। तेरा और मेरा रिश्ता एक ऐसा रिश्ता बन चुका है जो तोड़े से भी ना टूटे मेरे बच्चे, एक ऐसा रिश्ता बन चुका है तुम्हारे और मेरे बीच, ऐसा रिश्ता कि एक रूठे तो दूसरा मनाए, एक नाराज़ हो जाए तो दूसरा आकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट ले आए मेरे बच्चे। ऐसा रिश्ता है तुम्हारे और मेरे बीच मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, जो अपने आप को बहुत ज्ञानी समझते हैं ना, असलियत में वो सबसे बड़े मूर्ख हैं मेरे बच्चे। उन्हें लगता है कि वो तुम्हें मात दे रहे हैं, तुम्हें हरा रहे हैं और तुम बोलते नहीं हो, इसका मतलब वो बहुत शातिर हैं, वो बहुत चालाक है, वो अपने आप को बहुत चतुर और चालाक समझते हैं। वो सोचते हैं कि तुम कुछ नहीं हो, तुम कमज़ोर हो, तुम बोलते नहीं हो।
लेकिन वो जानते नहीं, जो कम बोलते हैं ना, वही इस दुनिया में कुछ नया कुछ करके जाते हैं और वही तुम करोगे। तुम ऐसा सितारा बनोगे कि लोगों को बहुत प्यारे लगोगे, बहुत प्यारे। जो चार लोगों की तुम हमेशा उम्मीद करते थे ना कि वो चार लोग तुम्हारी इज्जत करे, तुम्हारी कद्र करे, अरे छोड़ो उन्हें मेरे बच्चे। अब तुम्हारे लिए ये पूरी दुनिया खड़ी कर दी है मैंने, पूरी दुनिया मेरे बच्चे खड़े कर दिए हैं तुम्हारे लिए। वो तुमसे इतना प्यार करेंगे ना, इतना प्यार करेंगे कि तुम्हें किसी प्यार की कमी महसूस ही नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी मेरे बच्चे। तुम देखना, इतने लोग खड़े कर दूंगा तुम्हारे लिए। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हारे जिन अपनों ने तुम्हें छोड़ दिया ना, अब तुम्हारे बाहर के अपने बनेंगे और वो ऐसे अपने बनेंगे ना कि वो अपनों से भी बढ़कर होंगे। तुम देखना, आधी रात को भी बुलाओगे ना तो आधी रात को भी तुम्हारी मदद करने आ जाएंगे, हर चीज़ से तुम्हारी मदद करेंगे। मैं हूं ना, मैं सब करवा दूंगा, तुम बिल्कुल चिंता मत करो, बिल्कुल भी नहीं मेरे बच्चे। और सुनो, अपने बैंक में जाकर एक खाता खुलवाओ मेरे बच्चे। जो भी तुम्हारे पास पैसे आते हैं ना, जो भी खर्चे किए या जैसे भी मेरे बच्चे, जहाँ से भी तुम बचा पाते हो या बचा सकते हो, वहाँ से बचाओ और उस खाते में जाकर डालो। देखो, आज का वक्त का नहीं पता, आज तुम्हारे पास में है, कल को अगर नहीं होगा, कल को अगर विपरीत स्थिति आ गई तब क्या करोगे, तब किससे मांगोगे बोलो। आज तो बहुत सारे लोग हैं तुम्हारे साथ खड़े, तुम्हारे परिवार वाले भी हैं, लेकिन आगे चलकर अगर वो सगे संबंधी हर कोई नहीं रहता मेरे बच्चे वक्त के साथ, तो वक्त के हिसाब से चीज़ें बदल जाती हैं, लोग बदल जाते हैं, लोगों की सोच बदल जाती है, तब किसके पास जाओगे बोलो। अभी से बता रहा हूँ तुम्हें कि अपना जो भविष्य है ना, उसे सुरक्षित कर कर चलो। और सुनो, तुम्हारे ऊपर मेरा हाथ है, तुम्हारे पास मेरी दिव्य शक्तियां हैं मेरे बच्चे, जो चारों तरफ से तुम्हें सुरक्षित करके रखी हुई हैं, तुम्हारा रक्षा कवच बनकर मेरे बच्चे। कोई भी नज़र, कोई भी चीज़ें ना तुम्हें छू नहीं पाएंगी मेरे बच्चे, बिल्कुल नहीं छू पाएंगी। और सुनो, अभी जो घर पर नहीं है ना, उनके पीठ पीछे जो भी अपना सामान निकाल कर कहीं लेके जाना है वहाँ ले जाओ मेरे बच्चे। अगर वो देख लेंगे तो उनके पास जलने के अलावा कोई काम नहीं मेरे बच्चे। तो अगर हो सके तो वहाँ से हटा दो, उस जगह से उस सामान को ही हटा दो, भले ही वो सामान तुम्हारा है, लेकिन वो तुमसे इतना जलते हैं ना मेरे बच्चे कि बस पूछो मत। तुम्हारा खुद का सामान होने के बावजूद ना वो तुमसे बहुत ईर्ष्या करते हैं। तो ऐसे में खुद के सामान को भी ना उनके नज़रों से दूर ही रखा करो, उनके सामने मत लाया करो मेरे बच्चे, उनके सामने पड़ने ही मत दिया करो। अपने सामान को बिल्कुल अलग रखा करो, बिल्कुल अलग। और सुनो, अभी जो तुम्हारे व्यापार में थोड़ा ऊंच नीच हो रही है ना, धीरे धीरे कर कर तुम्हारे व्यापार में बहुत तरक्की होगी मेरे बच्चे। तुम जिस तरह से मेहनत कर रहे हो ना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। और जब तुम्हारे धीरे धीरे तरक्की होगी ना, तो एक काम करना, पांच लोगों को खाना ज़रूर खिलाना मेरे बच्चे, ज़रूर खिलाना, उसमें से एक मैं भी आऊँगा। खुश रहो। आज का रात्रि साई संदेश समाप्त हुआ।